Welcome to my video. आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से चेक कर सकते हैं ऐसी फाइल्स जिनका साइज़ ज़्यादा हो, और ये आपने चेक करना है दो ऑपरेटिंग सिस्टम्स के अंदर, एक है रेड हैट, दूसरा है CENTOS. तो इन दोनों के अंदर सेम कमांड्स वर्क करेंगी और ये सारी कमांड्स आपको चेक करके बताएंगी कि कौन सी फाइल का साइज़ कितना बड़ा है और कहाँ पर है। तो सबसे पहली जो हमारी कमांड है वो है कि जो बिग साइज़ की फाइल्स हैं उनको आपने कैसे चेक करना है। सबसे पहले तो आप किसी भी डायरेक्टरी में जाएंगे जहां पर भी बड़ी फाइल्स पड़ी हैं। मैं वार लॉग इसके अंदर जाता हूं। अब मैंने चेक करना है कि कौन सी फाइल्स बड़ी हैं, टॉप टेन या टॉप फाइव जो बिग फाइल्स हैं उनको मैंने सर्च करना है। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, डी यू, डी यू का मतलब है डिस्क यूजेज। उसके बाद आप स्विच करेंगे, यूज करेंगे डैश एस एच का। उसके बाद आपने स्टैरिक यूज करना है कि जितनी भी फाइल्स हैं वो सारी सर्च करनी है। फिर है पाइप साइन। उसके बाद आपने सोर्टिंग भी करनी है कि सोर्ट करके बताए कि फाइल्स को। उसके बाद डैश आर एच का स्विच यूज करना, R for recursive, H for human readable. उसके बाद दोबारा से पाइप साइन यूज करना है और उसके बाद यूज करेंगे आप हेड। लास्ट में आपने स्विच यूज करना है, उसमें बताना है कि आपने कितनी फाइल्स को देखना है। जो टॉप की जो फाइल्स हैं, मैं फॉर एग्जांपल टॉप टेन फाइल्स को देखना चाहता हूं जिनका साइज बड़ा है इस डायरेक्टरी के अंदर, तो मैं उसको देखना चाहता हूं। तो ये मेरी कमांड पूरी हो चुकी है, इसको मैं एंटर करूंगा तो मेरे पास टॉप टेन फाइल्स आ गई। मेरे पास क्योंकि ये वर्चुअल मशीन है, इसके अंदर जितनी भी स्पेस थी उसके हिसाब से जो भी बड़ी फाइल्स थी वो मेरे पास आ चुकी है। अगर आप चेक करना चाहते हैं लार्जेस्ट फाइल्स को उनकी सब डायरेक्टरीज के साथ, तो सेम कमांड को थोड़ा सा अल्टर करना है। आपने सबसे पहले तो जाना है किसी एक डायरेक्टरी में, उसके बाद आपने स्विच यूज करना है डैश एस एच का स्लैश वॉर स्लैश ई टी सी। मैं ई टी सी के अंदर से अपना जो है टॉप टेन फाइल्स सर्च करना चाहता हूँ उनकी सब डायरेक्टरीज के साथ। तो सेम वही कमांड है लेकिन थोड़ा सा अल्टर किया, सारे स्विचेस वो वही यूज होंगे लेकिन कमांड को थोड़ा सा अल्टर कर दिया।
अब ये क्या करेगा कि जो टॉप टेन फाइल्स हैं इस डायरेक्टरी के अंदर से उनको सॉर्ट कर देगा। यहाँ पर आप देखें कमांड के अंदर जो चेंज है वो सिर्फ एक स्टार का चेंज है। तो उसके अंदर से मैं क्या करूँगा, मैं ETC नहीं लॉग के अंदर से, क्योंकि आपने सेम डायरेक्टरीज के अंदर से जाके चेक करना है, तो मैं क्या करूँगा, इस कमांड को रन करूँगा। तो यहाँ पर देखें जो मेरी टॉप की एक कमांड थी वो यहाँ पे मुझे शो उसने करवा दी है, जिसका साइज 2.4 MB था। ये सब डायरेक्टरीज को इंक्लूड करके उसने बताया। अगर यहाँ पर हम इस जो स्विच था हमारा SH का, इसमें कैपिटल S कर देते हैं तो रिजल्ट थोड़ा सा डिफरेंट आएगा। यहाँ पर अभी जो मेरे पास जो टॉप की डायरेक्टरीज थी उसके अंदर में मेरे पास जो टॉप की फाइल्स थी मेरे पास इतनी ही थी, तो उसने ये शो करा दिया। तो ये दो स्विच है, लेकिन काम ये क्या करता है कि जो मेन हेड मेन डायरेक्टरी है एक उसका साइज बताता है, दूसरा जो सा जो स्विच है वो उसके अंदर जो सब कैटेगरीज हैं उनका साइज भी बता देता है। तो ये दोनों जो कमांड्स हैं ये सेम है, सिर्फ एक स्विच का इसके अंदर फर्क है। अब जो नेक्स्ट मेरी कमांड है वो है, वो भी सेम ऐसी ही है, उसमें थोड़ा सा डिफरेंट है कि वो सब डायरेक्टरीज के साथ लार्जेस्ट फाइल्स को शो कराएगा। ये तो पहले जो मेरी कमांड थी उसने लार्जेस्ट डायरेक्टरीज को शो कराया था। अब जो मेरे नेक्स्ट जो मेरी कमांड है वो क्या करेगी, लार्जेस्ट फाइल्स को शो कराएगी। हमने सेम फोल्डर के अंदर ही रहना और उसी के अंदर सेम एक जो कमांड है वो भी सेम है, लेकिन स्विच थोड़ा सा चेंज हो रहा है। मैं यहाँ पे यूज करूंगा du space dash A H का स्विच है। उसके बाद जो जिस भी फोल्डर के अंदर से आपने फाइल्स को जो सॉर्ट करना है साइज के लिहाज से वो लिखना है, और उसके बाद बाकी कमांड वही है जो पहले से हम यूज कर रहे हैं। तो जैसे ही मैं इसको एंटर करूंगा मेरे पास फाइल्स के नाम भी आए हैं कि कौन सी फाइल बड़ी है। पहले मेरे पास उनकी डायरेक्टरीज आई थी जो मैंने सर्च की थी, इस दफा मेरे पास फाइल्स के भी नाम आए। जैसे कि यहाँ पे मेरे पास एनाकोंडा के अंदर जो फाइल थी वो शो हो रही है जर्नल डॉट लॉग की, पहले ये शो नहीं हो रही थी। ऊपर भी देख ले दोनों कमांड्स में, बल्कि तीनों में ये शो नहीं हो रही। तो, तो ये कमांड वो है जिसमें आप फाइल्स को भी देख सकते हैं। अब आपने चेक करना है कि मैं किसी एक पर्टिकुलर लोकेशन के ऊपर जाके किसी एक फाइल को सर्च करना है, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, हम, हम रूट के ऊपर जाएंगे। इसको मैं क्लियर कर देता हूं ताकि बिल्कुल फ्रेश कमांड लगे। तो ये फाइंड की कमांड है, इससे आप सिर्फ फाइल्स को ढूंढ सकते हैं, डायरेक्टरीज को नहीं। तो फाइंड की कमांड के साथ मैं ईटीसी के अंदर फाइल्स को सर्च करना चाहता हूँ। तो मेरे पास जो पहला स्विच है वो डैश टाइप का है और उसके बाद एफ का स्विच है, उसके बाद dash E X E C execution है और उसके बाद जो स्विच यूजर है वो डिस्क यूजर यानी डी यू का है, उसके बाद डैश एस एच का। यहाँ पर एस कैपिटल है, आप स्मॉल के साथ देखेंगे तो कुछ और रिजल्ट्स आएंगे। यहाँ पे इस कमांड में एस को कैपिटल यूज किया है। ये सारे के सारे स्विचेस आपने बड़ी एहतियात से देखने हैं, उसी तरह ही लिखने हैं। अगर आप कुछ गलत स्विच करेंगे तो आपके पास गलत रिकॉर्ड आएगा। तो मैंने सॉर्ट किया है रिकर्सिवली और ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में, और मुझे जो टॉप फाइल्स चाहिए वो चाहिए मुझे फाइव। तो मैं यहाँ पे इस कमांड को लिखने के बाद एंटर करता हूँ तो मेरे पास जो टॉप के साइज की फाइल, तो मैक्सिमम फाइल साइज की जो फाइव फाइल्स हैं वो शो हो जाएंगी। तो ये देखें मेरी सबसे बड़ी फाइल 8.5 एमबी की है मेरे सिस्टम के हिसाब से। तो इस फाइल से आपको ये फ़ायदा हुआ कि जो लार्जेस्ट फाइल्स थी आपने एक पर्टिकुलर लोकेशन के ऊपर जाके उनको सर्च कर लिया। तो ये सारा काम हम एक दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। सेम कमांड होगी स्टार्ट से, लेकिन उसमें जो चीज़ें डिफरेंट होंगी वो होंगी स्विचेस। आपने क्या करना है, जो फोल्डर मैं सेलेक्ट करना चाह रहा हूँ वो मैं सेम रखूंगा ताकि मुझे रिजल्ट का अंदाज़ा भी हो जाए। जो स्विच यूज़ कर रहा हूँ वो मैं प्रिंट एफ का है, और उसके बाद जो पहला स्पेस का है स्विच, उसके बाद प्रिंट का स्विच है, जो नंबर ऑफ फाइल्स हैं वो हमने सर्च करनी है, उसके बाद पाइप साइन की मदद से हमने सॉर्ट करना है। तो ये क्या करेगा, इसमें देखिए हमने कहीं पर भी नहीं, नहीं लिखा कि आपने टेन फाइल्स को सॉर्ट करना है और हमें लार्जेस्ट फाइल्स का बताना है। ये कमांड क्या करेगी, ऑटोमेटिकली सिर्फ शो ही टेन कराएगी। अगर आपके पास यहाँ पे टेन फाइल्स हैं तो टेन ही शो होंगी। इसमें आपने मेंशन नहीं किया है कि मुझे कितनी फाइल्स देखनी है। तो जैसे मैं ये एंटर करूंगा मेरे पास जो टॉप की टेन फाइल्स थी वो यहाँ पे शो, शो हो गई हैं। लेकिन इन फाइल्स के अंदर एक मसला ये है कि आप ये जो साइज देख रहे हैं ये बाइट्स में है या बिट्स बाइट्स में है आपके पास।
सॉरी बिट्स में है। यहाँ पर आपका जो साइज है ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में नहीं है। जो ऊपर वाली कमांड है सेम रिजल्ट आप उसके साथ भी ले सकते हैं, लेकिन वो उसमें जो स्विच हमने यूज किया है वो ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में हमारे पास रिजल्ट्स आ रहे हैं, यानी मेगाबाइट में 8.5 मेगाबाइट मेरी जो बिग मैक्सिमम साइज था एक फाइल का वो 8.5 मेगाबाइट था। जो अब नेक्स्ट कमांड है वो भी सेम इसी तरह की है, लेकिन उसका रिजल्ट जो सा है थोड़ा सा डिफरेंट है। वो भी मैक्सिमम फाइल साइज के साथ फाइल्स को सर्च करेगा, लेकिन उसका रिजल्ट थोड़ा सा डिफरेंट होगा। तो वो है L S dash L capital S H pipe sign head. जितनी आपने फाइल सर्च करनी है उसके लिए डैश एन का स्विच। मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे 15 फाइल्स को सर्च करना चाहता हूँ, तो रूट के ऊपर अगर 15 फाइलें होंगी तो मेरे पास शो हो जाएंगी। यहाँ पे मेरे पास एक ही फाइल थी तो इसलिए एक ही शो ही। मैं किसी और फोल्डर में जाता हूँ, मैं ETC के अंदर चला जाता हूँ, यहाँ पर ये मैं कमांड रन करूँगा सेम कमांड, तो मेरे पास फाइल्स डिफरेंट हो जाएंगी। यहाँ पे देखें मेरे पास 10 फाइलें उसने 15 फाइल्स उसने शो करा दी हैं, इनके साथ इनका साइज भी लिखा आ रहा है और जो ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में है साथ उनकी जो उनको रिस्ट्रिक्शंस लगी हैं, जो ग्रुप की पॉलिसीज सेट हैं वो सारी भी उसने शो कराई हैं। फाइल का नाम क्या है वो भी शो कराया है, वो कब बनी थी वो भी फाइल शो कराई है, और कितनी उसके अंदर सब फाइल्स हैं वो भी शो कराया है, उसका प्राइमरी और सेकेंडरी यूज़र और ग्रुप कौन सा है वो दोनों उसने शो कराए हैं। तो ये थे आज के इस वीडियो के अंदर छह ऐसे तरीके जिनकी मदद से आप बिग फाइल्स को अपने रेड हैट और CENTOS के ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो वो आपको सर्च करके बता सकता है कि कौन सी फाइल का साइज़ कितना है और कौन सी हमारे पास बड़े साइज़ की फाइल्स हैं। इससे आपको फ़ायदा ये होता है कि अगर किसी फाइल का साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया किसी वजह से और आपके पास जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके अंदर स्टोरेज की कमी हो रही है, तो आप इस तरह से सॉर्ट करके उस पर्टिकुलर फाइल को डिलीट कर सकते हैं या फिर उसके अंदर से डाटा को थोड़ा सा कॉपी करके किसी दूसरी जगह रख के उस फाइल्स के डाटा को कम कर सकते हैं। इससे होगा कि आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो क्रैश करने से बच जाएगा। उम्मीद है कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर आप मेरी इसी तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को भी दबा दें ताकि मेरी नई आने वाली सारी वीडियोस सबसे पहले आपको मिले।